हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमें इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो हम शॉर्टकट ट्रिक से उसको दो या तीन सेकंड में किस तरीके से SOLVE करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है इस तरीके से कि रूट में हमें दे रखा है सिक्स, फिर रूट में सिक्स, फिर रूट में सिक्स और ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है। तो इस टाइप का अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसका आंसर किस तरीके से आपको निकालना है वो देखते हैं। तो हमेशा आपको देखना है कि जो भी हमारा रूट में नंबर दे रखा हो वही उसका आंसर होता है, ठीक है। जैसे कि आपका यहाँ पर रूट में सिक्स दे रखा है तो इसका आंसर क्या होगा, सिक्स ही होगा, ठीक है। तो अब ये देखते हैं कि सिक्स आएगा कैसे। तो हमें दे रखा था रूट के अंदर सिक्स, फिर रूट के अंदर सिक्स, इसी तरीके से ये सिक्स जो है वो इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है। इक्वल टू हमने इसको मान लिया x, ठीक है। अगर मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड करूं तो हमारे पास अब क्या बच जाएगा, तो यहाँ पे भी स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे भी स्क्वायर। तो ये जो है पहला वाला जो स्क्वायर रूट है वो स्क्वायर से हट जाएगा, तो यहाँ बचेगा हमारा क्या, six under root six under root six under root, इसी तरीके से यहाँ पर ये इन्फिनिटी आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास बच गया और यहाँ पर इक्वल टू एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब ये वाली जो टर्म है इसको हमने स्टार्टिंग में x माना था, ठीक है, इसको हमने x माना था, तो हमारा ये हो जाएगा six x equal to x square, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास ये क्या आ रहा है, six x equal to x square है, तो इस सिक्स एक्स को उस साइड ले जाऊंगा तो हमारा आएगा x square minus six x equal to zero. तो एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स हमारा क्या आ गया, एक्स हमारा आ जाएगा यहाँ पर x minus six equal to zero, तो एक्स हमारा आ गया सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को SOLVE करेंगे। लेकिन आपको ये याद रखना है, अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन दे रखा है और रूट में कोई भी नंबर दे रखा है, जैसे यहाँ सिक्स था तो इसका आंसर सिक्स होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर टू होता तो उसका आंसर क्या होता, टू होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, रूट के अंदर जो है नंबर है वो प्लस में दे रखा है, जैसे seventy two plus under root seventy two plus under root seventy two, number भी सेम है, ठीक है, ये इन्फिनिटी तक जा रहा है। तो इस टाइप का क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो उसका आंसर आपको किस तरीके से निकालना है, पहले हम देख लेते हैं कि इसको अगर मैं लॉन्ग मेथड से करूं तो किस तरीके से करना पड़ेगा। तो इसको अगर मैं इक्वल टू एक्स ले लूँ, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा seventy two plus under root Seventy two plus under root seventy two और ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है? तो इक्वल टू एक्स हो गया। अब मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देता हूँ दोनों साइड, तो एक इस साइड का स्क्वायर रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा seventy two plus under root seventy two plus under root seventy two plus under root seventy two और ये इन्फिनिटी तक जाएगा, ठीक है? और यहाँ इक्वल टू एक्स स्क्वायर हो गया। अब ये वाली टर्म जो है इसको तो हमने एक्स माना था, तो यहाँ लिख देंगे seventy two plus x equal to x square. तो यहाँ से हमारी एक इक्वेशन बनेगी x square minus x minus seventy two equal to zero, ठीक है? तो हमारे पास यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। अगर इसको हम SOLVE करेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है? अब इसको SOLVE कैसे करना है वो देखते हैं। अब 72 है, ठीक है, और यहाँ मिडल में हमारे पास माइनस वन है। 72 के ऐसे फैक्टर करने हैं आपको जिसको मल्टीप्लाई करने पे तो 72 आए और प्लस या माइनस करने पे माइनस वन आ जाए, ठीक है? तो इसके फैक्टर करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, x square minus eight x plus eight x minus nine x minus seven two equal to zero, ठीक है? तो एक्स आ गया हमारा, कॉमन लेने पे एक्स प्लस एट बचा, यहाँ पर नाइन कॉमन लिया तो एक्स प्लस एट बचा, ठीक है? तो हमारे पास जो x की वैल्यू आएगी यहाँ पर दो वैल्यू हो जाएगी x की, एक तो माइनस एट और एक प्लस एट, माइनस एट और एक प्लस का नाइन, ठीक है? तो ऑप्शन में हमारे पास क्या है, नाइन है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो नाइन। अब आपको शॉर्टकट में कैसे करना है वो देखते हैं। तो आपको सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ पे प्लस वाला दे रखा है रूट में, तो 72 के दो ऐसे फैक्टर करो जिनका डिफरेंस वन आ रहा हो। तो हमारे पास जो है एट इंटू नाइन जो है वो 72 होता है और एट और नाइन दोनों का डिफरेंस हमारा वन ही होता है, ठीक है? डिफरेंस कितना होना चाहिए, डिफरेंस वन है, ठीक है? तो हमारे पास जो ये दो फैक्टर आए हैं एट और नाइन, उसमें से जो आंसर होगा वो बड़ा वाला नंबर होगा प्लस वाले केस में, ठीक है? यहाँ प्लस है तो हमारे पास जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नाइन, ठीक है? तो आपको याद रखना है कि अगर प्लस में हमारे पास जो भी नंबर दे रखा है उसके दो ऐसे फैक्टर निकालने हैं जिनका डिफरेंस वन आ रहा हो और आंसर हमारा फिर क्या होगा, बड़ा वाला नंबर, एट और नाइन में नाइन आंसर का आंसर हो जाएगा, ठीक है? अब अगला देखते हैं। अब अगले क्वेश्चन में हमारे पास अंडर रूट में क्या दे रखा है, टू माइनस टू, ठीक है, मतलब टू माइनस में चल रहा है, ठीक है, रूट में। अभी पिछला वाला क्वेश्चन प्लस में था, तो इस केस में भी हमें बिल्कुल सेम वैसे ही करना है, लेकिन यहाँ पर देखना क्या है, टू के अगर मैं दो फैक्टर निकालूँ, टू इंटू वन हमारा टू होता है, ठीक है, और टू में से वन अगर मैं माइनस करूँ तो वन होता है, ठीक है, तो कंडीशन तो अप्लाई हो रही है, तो इसका जो आंसर होगा वो छोटा वाला नंबर होगा, ठीक है।
अगर यहाँ प्लस होता तो ये बड़ा वाला आंसर सही होता टू, लेकिन इस केस में क्या सही है, वन सही होगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमारे पास जो रूट में नंबर दे रखा है वो इन्फिनिटी तक नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो रूट दे रखा है कितनी टाइम दे रखा है, one two three four five. तो ये जो रूट है, अंडर रूट है, वो कितनी टाइम दे रखा है, फाइव टाइम दे रखा है। तो मैंने नंबर ऑफ रूट्स को ले लिया मैंने एन, तो एन हमारा फाइव हो गया। तो इस टाइप को SOLVE करना है अगर हमें क्वेश्चन, तो उसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है। तो जो भी नंबर हमें अंदर दे रखा है सेवन है, तो सेवन इसकी पावर आ जाएगा हमारा टू की power n minus one upon में टू की पावर एन। ठीक है, एन क्या है, जितनी बार हमारे पास यहाँ रूट दे रखा है, रूट पाँच बार है तो एन हमारा यहाँ पाँच आ जाएगा। तो यहाँ पर एन की जगह फाइव पुट कर देते हैं, तो अगर टू की power five minus one upon में टू की पावर फाइव। तो अब इसको अगर SOLVE करूँ थोड़ा तो सेवन टू का टू की पावर फाइव कितना होता है, thirty two minus one upon में थर्टी टू। तो ये कितना आ जाएगा, सेवन की पावर थर्टी वन अपॉन में थर्टी टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप शॉर्टकट ट्रिक की मदद से आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.